परांठना करते रहो दोलากते रहों तेरे बहने पर जी रहाओ तेरी करपा से जी रहाओ तेरी करुम में उसके सिवा सब्सक्राइब के असमें तो लुआ भुबर विश्नोर भाग्वान विश्णодस ब्रह्मा ने मंधन किया और भगवान विश्णो और भगवान ब्रह्मा जब मन्थन करे तो उस मन्थन में शिविलिंग प्रगठ हुआ मन्थन में शंकर का प्रगठ होना बहुत बड़ी बात है जिसे बात बात में शिवजी का नाम शंकर का यश शंकर भगवान का गुणगान शंकर भगवान की भक्ति की बात आपके मुख पर आगर बार बार आ रही है ना आप बार बार के रहे हैं कि बड़ी कृपा करी साम मेरा ही मिने तो पसुपति विरत कर रहा था और भगवान ने मेरा इसा कर दिया, मैंने भगवान को मुंग चड़ाया था और भगवान ने इसा कर दिया, मैंने चावल चड़ाया था भगवान को और भगवान ने ये कर दिया, मैंने भगवान को बेलपत्र चड़ाया था, भगवान ने मेरा ये काम कर दिया, भगवान को मैंने धतूर आपके यश्गुण गाने में भी करके देखना साथ से निवेदाने बहु की बढ़ाई करके देखो कितनी भी बुरी बवव कितना भी अप्षब्द कहती हो कितना भी ताना देती हो कितनी भी गाली देती हो कितना भी आडा तेडा बोलती हो बहले तुम्हें समालती हो ना समालती हो तुमारा सम्मान करती हो ना करती हो तुमारा आदर करती हो ना करती हो उसके बाद भी तुम च यश्गुन गाना उसका भले वो गाली दे, अब शब्द के ताना दे, कुछ भी बोले पर तुम यश्गुन गाऊ उसका, खूब गाऊ और खूब दिल से यश्गुन गाऊ उसका एक महिना इंतजार करना, यश्गुन गाते गाते दूसरे महिने में, जिस बहु का तुमने यश्गुन गाया है, यश्गु महापुरान की कथा करती है वो भी सिर पर पल्लू लेकर तुमारे को धोक लगाने आईगी, जरूर यह पक्का आप अपने भीतर कुछ अच्छा तो लाओ आज कोई कहरा था गुरु जी पूरे भारत में, पूरे जगहा पर देखा जाए तो आज दुनिया के लोग ये भगवान के नाम से क्यों इतना चिड़ने लगे भगवान के नाम से, राम नाम से, शिव नाम से, कृष्ण नाम से ये दूसरे लोग आखिर चिड़ते क्यों, तो हमने का सीधी सीधी बात है कि राम चरित मानस में भी बढ़ना नाया कि जब जब राम चरित मानस में जब जब राम जी की सेना के लोग जई जई श्री राम चिलाते थे तब तब जितने राक्षस थे, वो सब राम सिना के दल के लोग जब जब सी राम चिलाते थे जितने भी राक्षस थे, वो सब भिनक जाते थे, सब भिनक ते थे, सब गुस्सा करते थे, सब कुरोध करते थे जब उस समय पर भगवान के नाम से राक्षस भिनक जाते थे, तो आज के समय के राक्षस भी तो जे जे शिरी राम करने पर भिनकेंगे के नि भिनकेंगे? जरह विचार तो करो. जब उस समय पर राम दल की सेना चलती थी और हनमान जी न धमक के, अंगद ने कूद कर रामन के सामने कह दिया था, जे जे शिरी राम, तो सारे राक्षस भिनक गए, सब उक्रोद आ गया. सब को गुश्सा, तो जब त्रेता में ये हाल था, राक्षसों का, राम नाम से, शिवकी भक्ती में जितने जितने लग सकते हो, उतने लगो. कुछ नहीं बिगड़ेगा, एक लोटा पानी, जो भगवान शंकर को समर्पित करता है, मरने के बाद, तुमारी ओलाद, तुमारा किसी पवित्र नदी में तर्पन करे न करे, तुमारा शिवको दिया हुआ जल तुमारे खाते में पहुच जाता. आपने जो शंकर भगवान को एक लोटा जल दिया है, शिवजी को एक लोटा पानी चड़ाया, शंकर भगवान को एक लोटा जल समर्पित करा है, शंकर भगवान को एक लोटा जल अगर आपने दिया है, तो वो आपके खाते में पहुचेगा जरूर, ये निश्यत है, पक् और शिव भक्ती के अनुसार शंकर भगवान के अनुमोधन के अनुसार पहले भी कथा में कहा आज फिर कर रहे हैं आप जब शंकर भगवान को एक लोटा जल समर्पित करते हो तो वो 33 कवटी देवताउं के हिस्से में चले जाता है एक भाग फित्रों के हिस्से में चले जाता है एक भाग आहूतों के हिस्से में चले जाता है एक भाग वाचुकों के हिस्से में चले जाता है आपने जो भगवान को दिया वो धीरे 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 बढ़ता चले जाता है भगवान की दामों में पहुचता चले जाता है जिन जिन को आपने नहीं भी दिया शंकर भगवान पे चड़ा हुआ जल उन तक भी पहुच जाता है ये किवल आपकी निर्मल और आनंदित भक्ती के बल पर